आपको ले चलते हैं गाउं के एक स्कूल की कक्षा में जहां टीचर बच्चों से कुछ सवाल पूछ रहा है सर कितनी बार बताओ कि लाइधी नहीं थी अच्छा कपेल तुम बताओ मुझे कि अगर एक स्टरफ पैसा हो और दूसरी तरफ अकल तो तुम क्या लोगे सर मैं तो पैसा ही जोनूगा अगर मैं तो अकल चुनता है ठीक कहा सर आपने जिसके पास जिस चीज की कमी होती है वो वो ही चुनता है आदेच तुम खड़े हो जाओ खड़े हो जाओ शाबबाश अच्छा बेटा ये बताओ कौन सी किरिया सबसे तेज उड़ती है सर हाथी चप दाना है तेरे पापा क्या करते है सर मेरे पापा दाओ इबराहिम के शूटर है शाबाश शाबाश बच्चों लिखो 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 अच्छा बेटा मैं दर एक बात तो बताओ किसी साइंटिस्ट का नाम बोला तो सर आलिया भट आलिया भट नराक यह सिखा रहा है तुम्हें नहीं नहीं सर यह तो बच्पन से ही तोत्रा है इसका मत्रव है आर्या भट अच्छा अच्छा थीक है थीक है बैठो बैठो अच्छा बेटा मोहिंदर तुम मुझे यह बताओ कि 1869 में क्या हुआ था सर गांदी जी का जनम शाबाश शाबाश बिल्कुल सही अच्छा अब एक वात और बताओ कि 1872 में क्या हुआ था सर गांदी जी 300 के हो गई थे देखो बच्चो जो अपनी बात दूसरों को समझा ना सके वह गदा होता है सर क्या मतलब मुझे कुछ समझ नहीं आया अच्छा पच्छो मैं तुवे एक बात बताओ कि दिल्ली में कुटूब मिनार है अच्छा कदल बताओ मैं क्या कह रहा थो सर आप कह रहे जे कि दिल्ली में कुट्ता भी मार है अच्छा कुट्रूंदे बेता तुम्हे तो कर लेसन याद करने को दिया था वो याद करके आये हो नहीं कर पाया अरे क्यों नहीं कर पाया भाई सर लाइट चली गही थी तो प्रें लाइट आई नहीं आये घुरूजी गूरूजी जैसे ने पढ़ने बैठा फिर से चली और उसके बाद पर कभी लाइट आई ही नहीं गुरुजी आई तो थी पर मैं इस बख से पढ़ने नहीं बैठा कि कहीं लाइट दुवारा ना चली जाए अच्छा विकेश बिटा एके बाद क्या आता है गुरुजी एके बाद ए क्या बोलती तु मैं तेरी जान निकाव इसको जड़ा इंग्लिश में ट्रासलेट करो तेरी इंग्लिश गई भार में तुम अन्ने आप तो लगा के दिखाओ अरे हां मेटा सुनीव मेरा खुनहार बच्चा सभी तुम सभी में यह सबसे अधिक इंटेलिजेंट है अच्छा मेटा सुनीव तो मुझे यह बताओ क इंपोर्ट और एक्सपोर्ट में क्या फरक होता है सर इंपोर्ट का मतलब सौनियागंदी एक्सपोर्ट का मतलब सौनियावी तेखो बिटा सुनी जबाश समझ के जवाब दो अच्छा अब एक ऐसी कहानी सुनाओ जिससे हमें कुछ सिक्षा मिलती हो सर मैंने जब उसको फॉन किया उसने पॉन नी उठाया जब उसको फॉन किया तो मैंने पॉन नी उठाया इससे ये सिक्सा मिलती है जैसी करनी पैसी भरनी अच्छा बेटा सुनी अब आखरी सबाद अगर तुह मदने के बाद यमराज ये पूछे कि तुम स्वर्ग में जाओगे ये नर्ग में तो तुम कहा जाना पसंद करें गुरुजी मैं यमराज को बोलूँगा कि प्रिच्पी से मेरा मुबाल और चार्जर मुआ दे फिर मैं कहीं भी रह लूँगा चाहे मुझे स्वर्ग बेजो या नर्ग बेजो नर्ग बेजो नर्ग को खड़े हो जाओ ये पढ़ाया मने तुम्हें हास तक तुमने वोरा पुरा नाम मिट्टी में मिला दिया तुम ऐसे नहीं मानोगे मैं तुम्हें आज च्टी का दूज ज्या तुम बच्चों के जवाबों ने तो मेरा दिवागी चकजोड दिया है ये सीने में भी दर्द उठ रहा है लगता है मुझे चक्कड आ रहा है आपानी पानी पानी